अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। Welcome to my channel Fine Tine, my name is Kiran. आज हम रेडी करने वाले हैं अपने स्किन का टेक्सचर इम्प्रूव करने के लिए एक मास्क। तो एक चम्मच हमने ले लिया है ग्राम फ्लोर बेसन और एक चम्मच ही हम ले लेंगे एलोवेरा जेल। आप नेचुरल एलोवेरा जेल भी ले सकते हो और natural aloe vera gel use कर सकते हैं, उसके बहुत अच्छे बेनिफिट हैं इसमें, ठीक है। फिर डालेंगे हम थोड़ी सी कॉफ़ी। कॉफ़ी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, मैं इतनी सी ले रही हूँ क्योंकि एक फेस के लिए बनानी है। और फिर इसके बाद हमने डालना है इसमें आलमंड ऑयल। मेरी oily स्किन है इसलिए मैंने डाला है आधा चम्मच बादाम का तेल। आप लोग जो है ना एक चम्मच डाल सकते हो अगर आपकी ड्राई स्किन है, ठीक है। फिर इन सबको हमने कर लेना है अच्छी तरीके से मिक्स, और मिक्स इतना करना है कि ये एक पेस्ट बन जाए। और पेस्ट बनाने के लिए इसमें थोड़ा बहुत रोज़ वाटर भी ऐड कर लेना है, ठीक है, जितनी नीड हो उतना। तो मैंने एक चम्मच डाला है और अब इसको अच्छी तरीके से मैं करूँगी मिक्स। अच्छा, आलमंड ऑयल अपने हिसाब से डालना। अगर आपको लगता है कि मीन्स आपकी स्किन के लिए ऑयल सही नहीं है या ज़्यादा ही एक्नी प्रोन स्किन है तो आलमंड ऑयल की ड्रॉप कम कर देने हैं आपने, ठीक है। मीन्स हाफ से भी हाफ टेबल स्पून उसको कर देना है, ठीक है। मीन्स अपनी स्किन के अकॉर्डिंग अपनी चीज़ यूज़ करनी है। और अगर आप वन टेबल स्पून, जैसे अगर मैं one tablespoon almond oil use करूँ तो मुझे, मैं उससे कंफर्टेबल नहीं हूँ क्योंकि मेरी oily स्किन है तो वन टेबल स्पून मुझे बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसमें लिया है हाफ़ टेबल स्पून। और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, ठीक है। और कॉम्बिनेशन स्किन वालों को अपने हिसाब से करना है कि वो पैच टेस्ट करें और फिर वही यूज़ करें, और sensitive skin वालों को भी पहले पैच टेस्ट करना है, ठीक है। फिर इसमें थोड़ा सा मैंने रोज़ वाटर मिलाकर इसको एक पेस्ट कर लिया था, ठीक है। तो इसको अच्छी तरीके से बस मिक्स करना है और मिक्स करके इसको बस दो मिनट के लिए छोड़ देना है हमें। और ये सारे जो इंग्रेडिएंट हैं, मीन्स तमाम की तमाम चीज़ें हमारे किचन में मिल जाती हैं, बेसन भी और साथ के साथ एलोवेरा जेल भी। एलोवेरा जेल मैं बता चुकी हूँ कि नेचुरल यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा उसका। और आलमंड ऑयल भी मीन्स फेस के लिए बेस्ट ऑयल अगर कहा जाता है तो वो आलमंड ऑयल होता है, ठीक है। अगर आपको आलमंड ऑयल सूट नहीं करता, वैसे तो कोई स्किन नहीं है जो बादाम का तेल यूज़ करके मीन्स अच्छा ना हो उसके लिए, तो मीन्स तो अगर आप आलमंड ऑयल सही नहीं लगता तो आप कोई और सा ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अब हमारा ये मास्क है रेडी।
और।
और इसे ट्वेंटी मिनट्स के लिए अपने फेस पर हमें कर लेना है अप्लाई, और ट्वेंटी मिनट्स के बाद इसको नॉर्मल टैप वाटर से हमें धो लेना है, ठीक है। और आप यकीन जानें इसके रिज़ल्ट अमेजिंग है, अमेजिंग अमेजिंग रिज़ल्ट इसको आपको मिलने वाले हैं। आपकी स्किन का टेक्सचर इम्प्रूव करेगा ये मास्क, और ग्लोइंग भी करेगा और साथ के साथ टैनिंग वगैरह भी ख़त्म करेगा। और सेवन डेज़ इसको कंटिन्यूसली अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन का टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत स्मूथ सी स्किन हो जाएगी। वरना इसको हफ्ते में दो बार भी यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो आई होगी पसंद। तो वीडियो पसंद आए तो उसे कीजिएगा लाइक, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को भी क्लिक कीजिएगा ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली वीडियोस की अपडेट मिल सकें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।